उधर किसान भी प्रदर्शन कर रहे हैं, इधर आढ़ती भी आमरण अनशन पर बैठने लगे हैं। जी हां, ये तस्वीर Karnal की है, जहां ई नेम बढ़ी हुई मार्केट फीस और और आड़त घटाए जाने समेत कई मुद्दों के विरोध में आढ़तियों ने अनिश्चितकालीन हड़ताल तो पहले ही शुरू कर दी थी। ऊपर से सात आढ़ती अपनी मांगों को लेकर आमरण अनशन पर बैठ गए हैं। दोपहर को प्रदेश की आढ़ती एसोसिएशन के सात सदस्य Karnal के अनाज मंडी में आमरण अनशन पर बैठ गए। आढ़तियों ने कहा कि जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं होती वो आमरण अनशन से नहीं उठेंगे। अब दिन रात वो धरना स्थल पर ही बैठे रहेंगे।
तक सरकार के कानों में हमारी बात नहीं जाएगी, जब तक सरकार हमारी बातों पर विचार नहीं करती, तो हम ऐसे ही भूख हड़ताल पर रहेंगे।
क्या मांगे है, कुछ विस्तार से बताना चाहेंगे?
मांग यही है जो इतने दिनों से, सालों से बता रहे हैं हम सरकार को, जो ई नेम लागू कर रही है, ये आड़त हमारी है वो काट ली उन्होंने, जो हमारी वो पेमेंट आती थी उसको ज़बरदस्ती दे रहे हैं ये सीधा किसानों को, हम कह रहे हैं ऑप्शनल दे दो, यही मांगे हमारी।
बातचीत के लिए कोई न्योता सरकार, क्या लगता है असर पड़ेगा?
आप भी कोई नेता नहीं आया, कुछ ना कुछ तो पड़ेगा। सरकार सुनने के लिए होती है लोगों की, अगर जनहित में सरकार नहीं तो सरकार किस चीज़ की है वो।
देखो, सरकार से पिछले छः साल से हम जो लड़ाई लड़ रहे हैं और बार बार सरकार हमें झूठा आश्वासन दे के और इसको आगे सरकार देती है, परंतु अब जो है हम इस सीज़न में जब सरकार ने ज़बरदस्ती ई नेम को जारी रखना चाहा, लागू करना चाहा और हमारी आड़त भी जो है पूरी देने के लिए तैयार नहीं है।
मांगे पहले तो हमारी ढाई परसेंट दामी की मांग है जी, फिर ई नेम वापस होना चाहिए जी, उसके बाद हमारी कनक की और जो परमल की है वो पूरी दामी मिलनी चाहिए सरकार से हमें। और जो धरातल पे चीज़ पॉसिबिलिटी नहीं है वो सरकार कैसे करना सकती है? आपको ही पता है आड़तियों को, ये जो लोग हमें दलाल बोलते हैं, हम सर्विस प्रोवाइडर हैं, सर्विस प्रोवाइडर की वजह से हम अगर ढाई परसेंट दामी लेते हैं तो सरकार को क्या प्रॉब्लम है?
एक तरफ तो अपनी मांगों को लेकर आढ़ती अनिश्चितकालीन के लिए हड़ताल पर हैं, तो दूसरी तरफ अपना धान न बिकने से किसान भी नाराज हो गए हैं और सड़कों पर उतरकर धान खरीद शुरू कराने की मांग कर रहे हैं। ऐसे में बरसात ने उनकी परेशानी और बढ़ा दी है। ऐसे में नई अनाज मंडी के प्रधान रजनीश चौधरी, प्रदेश महासचिव बिट्टू चावला, विजय छाबड़ा, नितिन बजाज समेत सात आढ़ती आमरण अनशन पर बैठ गए, जिससे सरकार की मुश्किलें और बढ़ने लगी हैं।
हरियाणा सरकार से ये पूछना चाहते हैं कि जो ये कानून बनाए गए हैं किसान के लिए और व्यापारी के लिए, क्या इनसे कभी बैठ के इस पे चर्चा हुई है? क्या ये चल पाएंगे? कभी सहमति ली है? एक ए सी रूम में बैठ के कानून को लागू कर देना और जी जाओ और बाजार में बोलो कि जी ये कानून किसान पे और व्यापारी पे लागू हो गया।
एक उन्होंने फीस बढ़ा दी है चार परसेंट और साइड के चार स्टेटों में फीस कम है, जिससे हमारी मंडियों का माल बाहर जाता है और सरकार को भी राजस्व का नुकसान होता है। हमारी आड़त सरकार ने ढाई परसेंट थी, वो हमारी आड़त उन्होंने कम कर दी, जो कि पिछले पच्चीस साल से चल रही थी। और बाहर के स्टेट का जो माल है वो भी हम चाहते हैं कि हमारी मंडियों में आए
परसों भी घेराव किया था, कोई असर नहीं हुआ।
ना। और हम चाहते हैं जो किस पेमेंट है वो किसान की मर्जी से पोर्टल पे आ जाए, आड़ती से लेनी है या किसान से लेनी है।
आज कृषि मंत्री की एक स्टेटमेंट आ रही है, भाई जब भी सीजन शुरू होता है तो आड़ती लोग हड़ताल पर चले जाते हैं। अरे आप लोग ऐसी पॉलिसी बनाते हो, व्यापारी कभी स्ट्राइक पे नहीं जाना चाहता, व्यापारी को मजबूर किया जा रहा है। मैं कृषि मंत्री को कहना चाहूँगा, आप ई पोर्टल का एक फायदा गिना दो। मेरे हरियाणा का आम आड़ती केंद्रीय मंत्री और प्रदेश के मंत्री से डिबेट करने के लिए तैयार है।
बता दें कि प्रदेश भर के आढ़ती अपनी मांगों को लेकर उन्नीस सितंबर से हड़ताल पर चले गए थे, जिसके बाद इक्कीस सितंबर को आढ़तियों ने सी एम आवास का घेराव कर ज्ञापन सौंपा था। इस दौरान आढ़तियों ने सरकार को बातचीत के लिए बाईस सितंबर तक का समय दिया था, मगर अब कोई बातचीत नहीं हुई तो उन्होंने आमरण अनशन शुरू कर दिया। Karnal से bureau report, Punjab Kesari T V.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।